भगवान कृष्ण ने कहा था कि घर की लड़ाइयों में सबसे ज़्यादा दुख महिलाओं को झेलना पड़ता है। ऐसा ही कुछ हुआ Mata GANDHARI के साथ, जिन्होंने अपने सौ बेटों की मृत्यु देखी महाभारत के युद्ध में। चलिए जानते हैं Mata GANDHARI के बारे में। Mata GANDHARI गांधार से थी, जो कि अब अफगानिस्तान कहलाता है। उनको बचपन से ही अंधेरे से बहुत डर लगता था, लेकिन उनकी शादी जन्म से अंधे धृतराष्ट्र से करा दी जाती है। अपने पिता का मान रखने के लिए अपनी मर्जी के बिना भी वो इस शादी के लिए मान जाती हैं। शादी के बाद Mata GANDHARI अपने पति के अंधे होने की तकलीफ को समझने के लिए अपनी आंखों पे आजीवन पट्टी बांध के रखती हैं। Mata GANDHARI को भगवान शिव से सौ बच्चों का वरदान भी मिला, जिसके चलते शादी के बाद वो दो साल तक प्रेग्नेंट थी। उसके बाद उन्होंने एक मांस के टुकड़े को जन्म दिया। उस मांस के टुकड़े को सौ हिस्सों में डिवाइड करने के बाद मटके में दो साल तक रखने के बाद उसमें से बच्चे निकले। ये प्रोसेस उस टाइम का टेस्ट ट्यूब बेबी भी कहलाता है। Mata GANDHARI अपने सौ बच्चों से बहुत प्यार करती थी, लेकिन महाभारत के युद्ध में उन्होंने अपने सौ बच्चों को मरते देखा।